तो hello guys, myself Shubham Agarwal from team Ashish. तो अपन ने पिछली वीडियो में फिनाइल एलेनिन एंड टायरोसिन का मेटाबॉलिज्म अच्छे से डिस्कस किया, ठीक है। अब अपन देखते हैं इससे inborn errors of metabolism, इन दोनों से क्या क्या रिलेटेड, जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है। अपन कैसे कैसे देखने वाले हैं, तो सबसे पहले अपन phenylketonuria डिस्कस करेंगे, उसके बाद एल्केप्टोन्यूरिया, एल्बिनिज्म और टायरोसिनेमिया। ये चारों टॉपिक आपके बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ये जो टायरोसिनोमिया है इस पे से आपके MCQs आते हैं, इसकी बात करेंगे। phenylketonuria का केस आता है आपके पास, एल्केप्टोन्यूरिया का केस आता है, वो अपन अच्छे से डिस्कस करेंगे, ठीक है। और एल्बिनिज्म देखेंगे, ठीक है। notes गाइज आपको नहीं बनाने, notes आपको डिस्क्रिप्शन में प्रोवाइड कर दिए जाएंगे, ठीक है। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक है, ठीक है। तो करते हैं अपन स्टार्ट। उससे पहले एक बात और कि अपन ने carbohydrate metabolism, fat metabolism, bioenergetics, ये तीन यूनिट कंप्लीट कर दिए हैं। आपको लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी अपने एप्लीकेशन पे, ये तीनों मेटाबॉलिज्म कंप्लीटेड है, ठीक है। तो स्टार्ट कर रहे हैं inborn errors of metabolism, ठीक है। सबसे पहले अपन स्टार्ट कर रहे हैं phenylketonuria, ठीक है, phenylketonuria, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे पहले अगर इसके जेनेटिक्स की बात करें तो ये ऑटोसोमल रेसेसिव कंडीशन है, ऑटोसोमल रेसेसिव कंडीशन है। अप्रॉक्सीमेटली वन इन पंद्रह सौ बर्थ के अंदर देखने को मिलती है, ठीक है। कि एक चिल्ड्रन के अंदर पंद्रह सौ जो पैदा हुए उसमें से एक में देखने को मिली जाती है और ऑटोसोमल रेसेसिव कंडीशन है, ठीक है। अब इसमें देखते हैं बायोकेमिकल एबनॉर्मेलिटी क्या है। सो, अगर अपन बात करें एबनॉर्मेलिटी, बायोकेमिकल एबनॉर्मेलिटी की, तो इसमें डेफिशिएंसी किसकी होती है? Deficiency of phenylalanine hydroxylase enzyme, phenylalanine hydroxylase enzyme की डेफिशिएंसी होती है इसमें, ठीक है। अब ये क्या करता है क्या नहीं करता ये सब अपन ने पिछली वीडियो में देखा है। लास्ट में अपन ने जो कैटाबॉलिज्म का चार्ट पढ़ा था ना, वो अपन से वापस से डिस्कस करेंगे। कौन सा चार्ट? ये चार्ट। और इसमें अपन देखेंगे सारे डिसऑर्डर्स इस चार्ट से याद करेंगे, ठीक है। अभी आप पूरा अच्छे से सुन लो, notes आपको नहीं बनाने, अच्छे से सुनना और लास्ट में अपन इसका रिवीजन कर लेंगे। तो इसमें किसकी डेफिशिएंसी है? फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम की, जो फिनाइल एलेनिन से टायरोसिन बन रहा था, पहले स्टेप की डेफिशिएंसी है, ठीक है। तो फिनाइल एलेनिन से जो टायरोसिन बन रहा था वो ब्लॉक हो गया, ठीक है। तो फिनाइल एलेनिन से टायरोसिन नहीं बन रहा है जो, तो आपका फिनाइल एलेनिन जो है ये अक्यूमुलेट हो जाएगा, phenylalanine gets accumulated in blood, ठीक है। और अब फिनाइल एलेनिन से टायरोसिन का पाथवे ब्लॉक हो गया है, तो ये जाएगा आपके अल्टरनेट पाथवेज में, ठीक है। अब अल्टरनेट पाथवेज क्या क्या होंगे फिनाइल एलेनिन के, वो अपन डिस्कस करते हैं, ठीक है। तो बेसिक एबनॉर्मेलिटी ध्यान रखनी है, फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज एंजाइम की डेफिशिएंसी है, ठीक है। तो अब ये जो आपका फिनाइल एलेनिन है ये अब जाएगा अलग अलग पाथवे में। तो सबसे पहले अपन बात करते हैं ट्रांस एमिनेशन रिएक्शन की। सो ट्रांस एमिनेज एंजाइम की मदद से, और ट्रांस एमिनेशन कैसे होती है वही आपको पता है ना, अपन ने बहुत अच्छे से डिस्कस किया, अल्फा कीटोग्लूटरेट से ग्लूटामेट, ठीक है। और ये जो फिनाइल एलेनिन है ये कन्वर्ट हो जाएगा फिनाइल पायरुवेट के अंदर, फिनाइल पायरुवेट के अंदर, ठीक है। अब ये फिनाइल पायरुवेट के भी दो फेट है, या तो इसका रिडक्शन हो जाएगा फिनाइल पायरुवेट का और बन जाएगा आपके पास फिनाइल लैक्टेट, या फिर इसका डीकार्बोक्सिलेशन हो जाएगा, सी ओ टू रिमूव हो जाएगी और बन जाएगा फिनाइल एसिटेट, ठीक है, फिनाइल एसिटेट। और ये फिनाइल एसिटेट फर्दर फॉर्म हो जाएगा फिनाइल एसिटाइल ग्लूटामीन के अंदर, ठीक है। तो इसमें बेसिक एबनॉर्मेलिटी क्या है कि फिनाइल एलेनिन से टायरोसिन नहीं बन रहा है, तो फिनाइल एलेनिन बॉडी में अक्यूमुलेट हो रहा है, तो ये यूरिन में पास आउट होगा, अल्टरनेट पाथवेज में जाएगा। फिनाइल एलेनिन जो है फिनाइल पायरुवेट बनाएगा, फिनाइल लैक्टेट बनाएगा, फिनाइल एसिटेट बनाएगा और फिनाइल एसिटाइल ग्लूटामिन बनाएगा, ठीक है। और ये सब जो है ये आपके यूरिन में पास आउट हो जाएंगे, ठीक है। तो फिनाइल एलेनिन से फिनाइल पायरुवेट और ये सब, तो ये सब जो पास आउट हो रहा है ये कीटोन्स है, इसलिए इस डिजीज़ का नाम है phenylketonuria, ठीक है। फिनाइल कीटोन्स है ये, ठीक है। तो फिनाइल एलेनिन ने अल्टरनेट पाथवे ले लिया, ठीक है। अगर इसके अपन टाइप्स की बात करें तो ये अप्रॉक्सीमेटली पाँच पाँच टाइप्स के होते हैं, phenylketonuria पाँच टाइप्स की होती है, ठीक है। बेसिक पहली रिएक्शन आपको पता होनी चाहिए कि क्या हो रही थी, वो वापस से अपन एक बार देख लेते हैं। ये थी अपनी बेसिक रिएक्शन, फिनाइल एलेनिन से टायरोसिन बन रहा था, फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज की मदद से इसमें टेट्राहाइड्रोबायोप्टेरिन डाईहाइड्रोबायोप्टेरिन में कन्वर्ट हो रहा था, फिर वो वापस रिप्लेनिश हो रहा था एन ए डी पी एच की मदद से, ठीक है। तो अब पांच टाइप्स की बात करें तो टाइप वन जो होता है क्लासिक phenylketonuria, ठीक है। क्लासिक phenylketonuria, इसमें डेफिशिएंसी होती है फिनाइल कीटो, इसकी डेफिशिएंसी होती है फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज की, ठीक है, फिनाइल एलेनिन हाइड्रोक्सिलेज की। टाइप टू एंड थ्री में क्या होता है, टाइप टू एंड थ्री और टाइप फोर एंड फाइव ऐसे पढ़ते हैं, ठीक है। ये पांच टाइप के होते हैं, type one and type one, type two and three and type four and five. Type two and three में deficiency of dihydrobiopterin reductase, dihydrobiopterin reductase, ठीक है। समझ आया डाईहाइड्रोबायोप्टेरिन रिडक्टेस कौन सा था? ये जो डाईहाइड्रोबायोप्टेरिन बन रहा था ये फर्दर रिप्लेनिश होकर टेट्राहाइड्रोबायोप्टेरिन में बन रहा था in the presence of N A D P H reductase या फिर डाईहाइड्रोबायोप्टेरिन रिडक्टेस। तो इसमें डिफेक्ट है, उसको बोलते हैं टाइप टू एंड थ्री। और टाइप फोर एंड फाइव में क्या होता है कि there is defect in synthesis of dihydrobiopterin, there is defect in synthesis of dihydrobiopterin, कि बायोप्टेरिन का सिंथेसिस ही नहीं हो रहा है, ठीक है, तो भी ये रिएक्शन नहीं होगी। तो ये पांच टाइप ऐसे फर्दर अपन डिवाइड करते हैं, ठीक है। ये रिएक्शन मोस्ट इंपॉर्टेंट है, ये लिख के यहाँ पे ऐसा क्रॉस बनाएंगे अपन अच्छे से नोट्स में, पूरी प्रेजेंटेशन अच्छे से यहाँ पे बस समझना है, ठीक है। तो पांच टाइप्स की बात कर ली। अब इसमें जो क्लिनिकल फीचर्स है वो क्या क्या आएंगे, क्लिनिकल फीचर्स आप खुद सोच के अच्छे से रटने की कुछ ज़रूरत नहीं है। क्लिनिकल फीचर्स किससे आएंगे? फिनाइल एलेनिन से टायरोसिन नहीं बना, और टायरोसिन से अपने स्पेशलाइज प्रोडक्ट्स का क्या बन रहे थे, ये याद होना बहुत ज़रूरी है, मेलानिन और अपने कैटेकोलामीन्स, एपिनेफ्रिन और एपिनेफ्रिन, डोपामिन और थायराइड हार्मोन्स, ठीक है। तो अब अपन बात करते हैं क्लिनिकल फीचर्स की, ठीक है। तो सबसे पहला जो क्लिनिकल फीचर है वो चाइल्ड के अंदर मेंटल रिटार्डेशन, ठीक है। मेंटल रिटार्डेशन क्यों होगा? क्योंकि ये जो अपना डोपामिन था, एपिनेफ्रिन था, नॉर एपिनेफ्रिन था, ये आपको सबको पता है कि ये न्यूरोट्रांसमीटर्स है ब्रेन के अंदर, ठीक है। इनकी डेफिशिएंसी हो जाएगी तो मेंटल रिटार्डेशन होगा, और सीवियर मेंटल रिटार्डेशन होता है, आईक्यू इनका फिफ्टी परसेंट हो जाता है, ठीक है, चिल्ड्रन का। तो मेंटल रिटार्डेशन सबसे पहला। और सी एन एस एक्साइटेशन के फीचर्स आएंगे ट्रेमर्स, हाइपर एक्टिविटी, कन्वल्जन्स, ठीक है, हाइपर एक्टिविटी, कन्वर्जन्स, ये सब न्यूरोट्रांसमीटर का खेल चल रहा है आपका, ठीक है। ऑफन हाइपोपिगमेंटेशन भी होगा। क्यों होगा हाइपोपिगमेंटेशन? सब लिंक करते जाओ, क्योंकि मेलानिन नहीं बन रहा, तो फर्दर समझ में आ रहा है हाइपोपिगमेंटेशन होगा क्योंकि decrease availability of tyrosine, so tyrosine से मेलानिन नहीं बन रहा है, ठीक है। ग्रोथ फेलियर होगा चाइल्ड का, ग्रोथ फेलियर, ये सब ऐसे ऐसे हिस्ट्री आएगी आपको। अपन लास्ट में जो यूनिट खत्म होने के बाद क्लिनिकल केस डिस्कशन करते हैं ना, जब और अच्छे से देखेंगे कि किस टाइप से हिस्ट्री आती है, ठीक है। तो ये ये फीचर्स देखने को मिलेंगे उसके अंदर, ठीक है। और जो इसमें एक स्पेसिफिक होता है वो माउसी ऑर्डर, ठीक है, यूरिन का जो ऑर्डर हो जाता है वो माउसी ऑर्डर ऑफ यूरिन, ये एक बहुत स्पेसिफिक गोल्डन वर्ड है क्वेश्चन के अंदर, बहुत स्पेसिफिक। अगर माउसी ऑर्डर यूरिन का है तो phenylketonuria का केस है वो आपका, ये बात ध्यान रखनी है। तो ये अपन ने क्लिनिकल फीचर्स देखा, ठीक है। अब देखते हैं कि इसकी डायग्नोसिस कैसे करोगे आप। बेसिक बायोकेमिकल एबनॉर्मेलिटी समझ ली अपन ने, टाइप्स देख ली और इसके क्लिनिकल फीचर्स देख लिए, ठीक है। अब अपन देखते हैं डायग्नोसिस, ठीक है। तो डायग्नोसिस में अपन ने देखा फिनाइल एलेनिन जो ब्लड के अंदर है रेज हो गया है, ठीक है। फिनाइल एलेनिन ब्लड के अंदर रेज हो गया तो अपन डायरेक्ट इसका लेवल एस्टिमेशन कर लेंगे ब्लड के अंदर, ठीक है। सबसे पहले तो ये कर सकते हैं कि ब्लड में फिनाइल एलेनिन जो नॉर्मल होता है वो आपका less than one milligram per decilitre होता है, बट phenylketonuria के अंदर ये जो हो जाता है ट्वेंटी मिलीग्राम पर डेसीलीटर, ठीक है। तो सबसे पहले तो अपन ने ब्लड के अंदर फिनाइल एलेनिन चेक कर लिया, ठीक है। अब कुछ होते हैं इसके, अपन टेस्ट की बात करें तो जो कंफर्मेटरी टेस्ट है इसका वो होता है tandem mass spectrometry. Tandem mass spectrometry है, ये आपका कंफर्मेटरी टेस्ट है, पर ये बहुत महंगा होता है इसलिए नहीं करते हैं। अगर अपन तीसरे टेस्ट की बात करें जो रैपिड स्क्रीनिंग टेस्ट है आपका, ये बहुत इंपॉर्टेंट MCQ आता है आपका। phenylketonuria का रैपिड स्क्रीनिंग टेस्ट कौन सा है, तो ये बहुत अच्छे से ध्यान रख लेना कि इस टेस्ट का नाम है गुथरी टेस्ट, ठीक है। साइंटिस्ट था गुथरी, उन्होंने दिया था इसलिए उसका नाम है गुथरी टेस्ट। और ये किस पे बेस होता है, it is based on bacterial inhibition assay. इसमें क्या होता है ये कोई नहीं पूछेगा आपको, बट मेन इंपॉर्टेंट बात ये ध्यान रखनी कि स्क्रीनिंग टेस्ट है, बहुत अच्छे से किया भी जाता है ये, और इसका नाम है गुथरी टेस्ट है, बैक्टीरियल इनिबिशन एसे इसका प्रिंसिपल है, ठीक है। क्या होता है कि बैक्टीरिया इनिबिट कर जाते हैं अगर फिनाइल के अगार प्लेट पे अगर ये जो इनका इन पेशेंट्स का यूरिन अपन डालते हैं ना, फिनाइल एलेनिन जो एक्सक्रीट हो रहा है फिनाइल कीटोन्स का, तो बैक्टीरियल इनिबिशन हो जाता है, ठीक है। चौथा अगर अपन बात करें तो आजकल डीएनए प्रोब्स भी है, कई बार अवेलेबल है डीएनए प्रोब्स, प्रीनेटल डायग्नोसिस कर सकते हैं उससे, ठीक है। सॉरी गाइज आज वो दशहरा है इसलिए पटाखे वटाखे फूट रहे हैं थोड़ा, तो उससे डिस्टर्ब नहीं हो। और एक मेन बात जो आती है फेरिक क्लोराइड टेस्ट, ठीक है, फेरिक क्लोराइड टेस्ट ये अपन करते हैं, ये आपने पढ़ा होगा यूरिन एग्जामिनेशन में भी कि क्या करते हैं कि फेरिक क्लोराइड की ड्रॉप अगर आप यूरिन में डालते हैं, फेरिक क्लोराइड की ड्रॉप अगर आप इन यूरिन के पेशेंट्स में डालते हैं तो ट्रांजिएंट ब्लू ग्रीन कलर आ जाता है, ट्रांजिएंट ब्लू ग्रीन कलर आ जाता है और ये टेस्ट भी करते हैं तो ये फेरिक क्लोराइड टेस्ट पॉजिटिव आता है। तो ठीक है, ये अपन ने कर ली इसकी डायग्नोसिस। अगर अपन ट्रीटमेंट की बात करें तो ट्रीटमेंट क्या है, इसमें अर्ली डिटेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है, इसमें अर्ली डिटेक्शन बहुत इंपॉर्टेंट है। और ऐसा भी कहा जाता है कि है ना, पाँच units of I Q are lost for each ten week delay in starting treatment. अगर दस हफ्ते आप डिले कर रहे हो ट्रीटमेंट के स्टार्ट में तो पाँच units of I Q decrease होती जाती है, ठीक है। तो ट्रीटमेंट तो क्या है, सिंपल है कि diet low diet containing low phenylalanine, phenylalanine कम लो डाइट में, क्योंकि उसका inborn error of metabolism है, और फिनाइल एलेनिन आपका क्या था, एसेंशियल था, अब वो नहीं ले रहे हो आप, और टायरोसिन नहीं बन रहा है तो टायरोसिन को डाइट में लेना जरूरी हो गया, तो tyrosine becomes essential amino acid, ठीक है, क्योंकि टायरोसिन अब लेना पड़ेगा आपको जब भी फिर बॉडी के मेलानिन और एपिनेफ्रिन और ये सब सिम्टम्स आते हैं आपके, ठीक है। तो लो फिनाइल एलेनिन लो, और ऐसा कहा जाता है कि कसावा जो आता है, कसावा फ्रूट, कसावा बीन्स जो होती है उनमें लो फिनाइल एलेनिन कंटेंट होता है, ठीक है। तो ये special diet modification in person में करना पड़ता है, ठीक है। तो अपन ने फिनाइल एलेनिन फटाफट से देखते हैं क्या होता है। Basic abnormality phenylalanine hydroxylase की, उससे फिनाइल एलेनिन नहीं बन पाया, अल्टरनेट पाथवेज में गया, phenyl pyruvate, phenyl lactate, phenyl acetate, urine में पास आउट हो गए। पांच टाइप होते हैं, क्लासिकल फर्स्ट वाला जो डेफिशिएंसी एंजाइम की, सेकंड और थर्ड में डाईहाइड्रोबायोप्टेरिन रिडक्टेस, और थर्ड में सिंथेसिस ऑफ बायोप्टेरिन, ठीक है। क्लिनिकल फीचर्स अपन ने देखे, डायग्नोसिस कैसे करेंगे और ट्रीटमेंट कैसे करेंगे, ठीक है। ये अपना हो गया phenylketonuria. Now coming to the next alkaptonuria, ठीक है, एल्केप्टोन्यूरिया। तो ये भी आपकी ऑटोसोमल रेसेसिव डिसऑर्डर है। इसमें क्या हो जाता है कि यूरिन जो होता है, यूरिन बिकम्स ब्लैक, ठीक है, इन पेशेंट्स का urine becomes black on standing when it becomes alkaline, ठीक है। तो पेशेंट कंप्लेन करता है कि हाँ कि मैं यूरिन पास करता हूँ उसके बाद ये ब्लैक यूरिन हो जाता है, ठीक है। डायपर जो होता है चिल्ड्रंस का वो ब्लैक ब्लैक कलर का हो जाता है, ठीक है। वो अपन डिस्कस करते हैं क्या क्या है। तो इसमें बेसिक डिफेक्ट क्या है, बायोकेमिकल डिफेक्ट की अगर अपन बात करें तो इसमें जो होता है ये आपका होमोजेंटिसिक एसिड जो था ना, होमोजेंटिस होमोजेंटिसेट ऑक्सीडेज की डेफिशिएंसी हो जाती है, ठीक है। होमोजेंटिसेट एंजाइम की डेफिशिएंसी हो जाती है। ये ऑटोसोमल रेसेसिव है, ये मैंने आपको बताया। ये मिलता है आपका लगभग वन इन ढाई लाख में। ये लेस कॉमन है, phenylketonuria मोर कॉमन था, ठीक है। और इसमें क्या हो जाती है, होमोजेंटिसेट ऑक्सीडेज की डेफिशिएंसी हो जाती है। अब होमोजेंटिसेट ऑक्सीडेज क्या कर रहा था आपका, ये रहा आपका होमोजेंटिसेट ऑक्सीडेज। तो ये होमोजेंटिसिक एसिड से मेलेलाइल एसिटो एसिटिक एसिड, तो ये इसमें ब्लॉक हो गया, तो क्या हो गया आपका होमोजेंटिसिक एसिड अक्यूमुलेट हो जाएगा, ठीक है। तो इससे होमोजेंटिसिक एसिड अक्यूमुलेट हो जाएगा, ठीक है, होमोजेंटिसिक एसिड अक्यूमुलेट होगा, ये भी अल्टरनेट पाथवेज में जाएगा और फाइनली बन जाती है इसमें एल्केप्टॉन बॉडीज़, ठीक है। और ये एल्केप्टॉन बॉडीज़ फिर अलग अलग जाके अलग अलग जगह जाके डिपॉजिट होगी और यूरिन में भी पास आउट होगी, ठीक है। तो फर्दर एल्केप्टॉन बॉडीज़ ये बन गई है आपकी, और ये फिर डिपॉजिट अगर जॉइंट्स में हो गई, जॉइंट्स और कार्टिलेज में अगर ये डिपॉजिट हो जाती है तो इसको अपन बोलते हैं ओक्रोनोसिस, और ये फर्दर आर्थराइटिस हो जाता है इनमें पर्सनस में, ठीक है। वैसे अर्ली ये एसिम्टोमेटिक कंडीशन है, लेट एजेस में आफ्टर डिकेड्स इनमें कंडीशंस जो देखने को मिलती है वो ओक्रोनोसिस और आर्थराइटिस, ठीक है। इसमें जो अपना ये जो होता है, अगर इसके ट्रीटमेंट की बात करें तो ट्रीटमेंट इसका no specific treatment required, no specific treatment required, direct बस जो भी है कि डाइट है थोड़ी लो इन फिनाइल एलेनिन, ठीक है, कि उनको बोल सकते हैं कि हाँ थोड़ा एडवाइस दे सकते हैं कि फिनाइल एलेनिन जिसमें हो वो डाइट थोड़ी लो ले, क्योंकि उनका कैटाबॉलिज्म में दिक्कत है, बाकी कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट रिक्वायर्ड नहीं है और ये कंपेटेबल है विथ नॉर्मल लाइफ, ठीक है। खाली बस एबनॉर्मेलिटी क्या है कि blackening of urine in standing, और फिर ये यूरिन जो होता है ये पॉलीमराइज हो जाता है ब्लैक कलर कंपाउंड एल्केप्टॉन बॉडीज़ में, ठीक है। और थर्ड टू फोर्थ डिकेड्स के अंदर ये आपको देखने को मिलता है ये, ठीक है। थर्ड टू फोर्थ डिकेड्स में पेशेंट में डेवलप ओक्रोनोसिस। ओक्रोनोसिस का मतलब क्या है, development of alkapton, deposition of alkapton bodies in intervertebral disc, cartilage of nose and pinna, ठीक है, टोन में, ठीक है। बस बाकी कुछ नहीं है, इसमें कोई स्पेसिफिक ट्रीटमेंट रिक्वायर नहीं होता है, ठीक है। इसका भी डायग्नोसिस की अगर अपन बात करें तो डायग्नोसिस इसका भी सिंपल है। एक तो डायरेक्ट ऑब्जर्वेशन कर सकते हैं कि यूरिन है वो ब्लैक हो जाएगा ऑन स्टैंडिंग, तो यूरिन को अगर टेस्ट ट्यूब में रख दिया मान लो तो कुछ देर के लिए, तो ये ऊपर से ब्लैक होने लग जाएगा, ठीक है। ये कैसे ऊपर से होता है, ये ऊपर से ब्लैक होने लग जाएगा धीरे धीरे, फिर ये पूरा ब्लैक हो जाएगा, ठीक है, सनलाइट के एक्सपोजर में या कहीं भी बाहर ऑक्सीजन में रख दोगे तो। तो ये एक तो डायरेक्ट ऐसे पता कर सकते हैं। इसमें भी फेरिक क्लोराइड टेस्ट आपका पॉजिटिव आता है, फेरिक क्लोराइड टेस्ट पॉजिटिव आता है, और इसमें बेनेडिक्ट टेस्ट जो होता है, बेनेडिक्ट टेस्ट जो होता है ये भी आपका पॉजिटिव आता है, क्योंकि ये एल्केप्टॉन बॉडीज रिड्यूसिंग कंपाउंड्स और रिड्यूसिंग शुगर्स, और तो ये बेनेडिक्ट टेस्ट इसमें पॉजिटिव आता है, ठीक है। डिफरेंशियल डायग्नोसिस अपन ने बात करी थी, बेनेडिक्ट टेस्ट रिड्यूसिंग शुगर्स के अंदर पॉजिटिव आता है, और ये भी रिड्यूसिंग कंपाउंड है इसलिए इसमें भी alkapton bodies Benedict test positive आता है, ठीक है। तो खाली बेनेडिक्ट टेस्ट पॉजिटिव आने से मतलब नहीं है, और भी अपन डिस्कस करते हैं, ठीक है, कि ऐसे ऐसे होता है। और ये यूरिन का एग्जामिनेशन बहुत अच्छा, बहुत आसान तरीका है, उससे अपन देख लेते हैं। तो ये अपन ने देखा एल्केप्टोन्यूरिया। नाउ अपन आते हैं तीसरे डिफेक्ट पे। तो तीसरा जो अपन देखते हैं वो होता है एल्बिनिज्म, ठीक है। एल्बिनिज्म में क्या होता है कि टायरोसिनेज एंजाइम जो होता है उसकी डिफिशियंसी होती है। सो टायरोसिनेज एंजाइम जो होता है ये एबसेंट होता है। तो टायरोसिनेज एबसेंट है तो टायरोसिनेज किस पाथवे में था अपना, टायरोसिन से क्या बना रहा था, डोपा, डोपा डोपा क्विनॉन, और डोपा क्विनॉन से मिलेनिन, ठीक है। तो मिलेनिन का सिंथेसिस नहीं होता, तो इससे क्या क्या क्लिनिकल फीचर्स आएंगे आपके, हाइपोपिगमेंटेशन, हाइपोपिगमेंटेशन आएगा, ठीक है। और जो होगी स्किन जो होगी ये ससेप्टेबल हो जाएगी to cancers, to cancers, hypopigmentation हो रहा है, UV light susceptible, UV light से ससेप्टेबल हो जाएगी स्किन, ठीक है। तो क्या क्या होंगे, हेयर भी वाइट हो जाएंगे उसके हाइपोपिगमेंटेशन की वजह से। तो ऐसी कुछ हिस्ट्री दे रखी होगी कि स्किन में लो पिगमेंटेशन होगा, skin is sensitive to UV light, then skin में shows presence of certain cancers, cancer के लिए ससेप्टेबल हो जाएगी ये, ठीक है। और हेयर भी वाइट हो जाएंगे। और ये ह्यूमंस में ही नहीं, एनिमल किंगडम में और भी एनिमल्स में भी देखने को मिलता है, ठीक है। और इसमें जो ऑक्यूलर फंडस जो होता है आई का, ऑक्यूलर फंडस भी हाइपोपिगमेंटेड हो जाएगा, जनरलाइज्ड हाइपोपिगमेंटेशन है, पूरी बॉडी में हाइपोपिगमेंटेशन। पिछली वीडियो में मैंने आपको बताया था कि जो हाइपोपिगमेंटेशन है वो अगर लोकलाइज्ड, अगर एक ही जगह पे स्किन में जो वाइट पैचेस बन रहे थे उसको अपन ल्यूकोडर्मा कह रहे थे, और ये जनरलाइज्ड हाइपोपिगमेंटेशन है तो ऑक्यूलर फंडस भी और आइरिस में भी रेड, ठीक है, ये ये फीचर्स देखने को मिलेंगे, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, फोटोफेबिया, फोटोफोबिया होगा, ठीक है। फोटोफोबिया अपन ने बताया ससेप्टेबल टू सनलाइट, सनलाइट में इंसान को फोटोफोबिया होगा और विजुअल एक्टिविटी भी कम हो जाएगी इसकी, ठीक है, डिक्रीज्ड विजुअल एक्टिविटी, ठीक है। तो ये टायरोसिनेज एंजाइम की डेफिशिएंसी है, ठीक है, एल्बिनिज्म में, ठीक है, ये ध्यान रखना है। अब अपन डिस्कस करते हैं टायरोसिनेमियाज, जिसमें से आपके सिर्फ और सिर्फ MCQs आते हैं। तो ये टायरोसिनेमियाज में अपन एक तो पढ़ते हैं tyrosinemia type one. Tyrosinemia type one में किसकी डेफिशिएंसी हो जाती है, इसको अपन बोलते हैं हिपैटोरीनल टायरोसिनेमिया। इसका एक और नाम है हिपैटोरीनल टायरोसिनेमिया, ठीक है। इसमें जो होती है ये आपकी डेफिशिएंसी होती है डेफिशिएंसी ऑफ फ्यूमेराइल। इसमें एंजाइम ध्यान रखना है फ्यूमेराइल, जो अपन लास्ट में डिस्कस करेंगे वो बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। फ्यूमेराइल एसिटोएसिटेट हाइड्रोलेस, इस एंजाइम की डेफिशिएंसी। अब ये एंजाइम क्या कर रहा था अपन लास्ट में डिस्कस करते हैं, अपन ने देखा पिछली वीडियो में देखा था ये क्या कर रहा था, उसको दो में कन्वर्ट कर रहा था, पार्टली ग्लूकोजेनिक पार्टली कीटोजेनिक, याद आ रहा है ना, वही एंजाइम है, ठीक है। तो इसमें क्या होगा, नाम से पता चल रहा है हेपेटोरीनल है, तो इसमें एक्यूट रीनल फेलियर का भी सिंड्रोम आता है, एक्यूट रीनल फेलियर। और ये जो है फ्यूमराइल एसिटोएसिटेट हाइड्रोलेज एंजाइम की डेफिशिएंसी हो जाती है, ठीक है। सिम्टम्स फर्स्ट सिक्स मंथ्स में आने शुरू हो जाते हैं और चिल्ड्रन अप्रॉक्सीमेटली एक साल का होता है जब तक उसकी डेथ हो जाती है, ठीक है। इसके अंदर इसमें एक स्पेसिफिक फीचर जो होता है वो कैबेज लाइक ऑर्डर आता है, cabbage like odour and hypoglycaemia भी होते हैं, क्योंकि जो अपना लास्ट में जो ग्लूकोजेनिक पाथवे में जाके ग्लूकोज बना रहा था वो नहीं बन पा रहा है, तो हाइपोग्लाइसीमिया भी फीचर्स होते हैं। नेक्स्ट जो आता है वो आपका होता है टायरोसिनेमिया टाइप टू, जिसका एक स्पेशल नाम है सिंड्रोम का रिचनर हार्टर सिंड्रोम, ठीक है, रिचनर हानहर्ट सिंड्रोम, ये ध्यान रखना, ये स्पेशल नाम से MCQ कई बार आ जाते हैं। तो इसमें किस एंजाइम की डेफिशिएंसी होती है, इसमें होती है डेफिशिएंसी ऑफ टायरोसिन ट्रांसएमिनेस, ठीक है। ये भी अपना सब वो मेटाबॉलिज्म में अपन लाइन से देखेंगे, टायरोसिन ट्रांसएमिनेस की डेफिशिएंसी है, ठीक है। इसमें क्या होगा, इसका एक दूसरा नाम है, उससे आपके फीचर्स समझ में आ जाएंगे, और इसका नाम है oculo cutaneous tyrosinemia, oculo cutaneous tyrosinemia, ठीक है। ऑक्यूलो क्यूटेनियस, तो ऑक्यूलो मतलब आई के कुछ फीचर्स आएंगे और स्किन के आएंगे, ठीक है। तो आईज में क्या हो जाता है कि painful corneal lesions, painful corneal lesions, photophobia दिखेगा इसमें, ठीक है। और जो होगी पाल्मर सरफेस की केराटोसिस हो जाएगी, तो ये स्किन का फीचर हो गया और ये दो आई के फीचर्स हो गए। फीचर और वो कुछ नहीं पूछेगा, इस पर शॉर्ट नोट नहीं आएगा, बस डेफिशिएंसी एंजाइम की ध्यान रखनी है, ठीक है। तीसरा एक होता है नियोनेटल टायरोसिनेमिया, नियोनेटल टायरोसिनेमिया, इसमें जो होता है ये आपका एंजाइम कौन सा डेफिशिएंट होता है, इसमें होता है para hydroxy phenyl pyruvate hydroxylase enzyme, Para hydroxy phenyl pyruvate hydroxylase enzyme की डेफिशिएंसी हो गई है। तो अब अपन देख लेते हैं कि कैसे कैसे ये हो रहा है। तो अपन एक वो चार्ट से ही देखते हैं, इसको अच्छे से समझते हैं, पूरी वीडियो को अच्छे से एक बार देखते हैं, ठीक है। ये आपका कैटाबॉलिज्म है फिनाइल एलेनिन एंड टायरोसिन का, ठीक है। अब अगर फिनाइल एलेनिन से फिनाइल हाइड्रोक्सिलेज इस एंजाइम की डेफिशिएंसी होगी तो अपन ने कौन सा पढ़ा, phenylketonuria, ठीक है। पहला अपन ने ये पढ़ा। दूसरा क्या पढ़ा था, एल्केप्टोन्यूरिया, उसमें कौन से एंजाइम की डेफिशिएंसी हो रही थी, होमोजेंटिसिक एसिड ऑक्सीडेज की, तो इससे क्या हो गई आपकी phenylketonuria, ठीक है। तीसरा अपन ने पढ़ा था एल्बिनिज्म, एल्बिनिज्म में कौन से एंजाइम की डेफिशिएंसी थी, टायरोसिनेज एंजाइम की, ठीक है। टायरोसिनेज एंजाइम की डेफिशिएंसी थी तो मेलानिन नहीं बन पा रहा था, इसलिए जनरलाइज्ड हाइपोपिगमेंटेशन के फीचर्स आ रहे थे, ठीक है। अब अपन देखते हैं टायरोसिन ट्रांसएमिनेज, अगर इसकी डेफिशिएंसी हो जाए तो कौन सा अपना आता है, नियोनेटल टायरोसिन ट्रांसएमिनेज, तो इसमें कौन सा आ रहा था आपका type two tyrosinemia, tyrosinemia type two, और इसका स्पेशल नाम बताया था रिचनर हार्टनर सिंड्रोम, ठीक है, ये ध्यान रखना। अब अपन बात करते हैं para hydroxy phenyl pyruvate hydroxylase, इस एंजाइम की डेफिशिएंसी हो जाए तो कौन सा हो रहा था, नियोनेटल टायरोसिनेमिया, ठीक है। अब अपन बात करें अगर मेलेलो एसिटाइल एसिटेट आइसोमरेज की डेफिशिएंसी हो जाए तो कौन सा हो रहा था आपका टायरोसिनेमिया टाइप वन, जिसका अपन ने एक और नाम देखा था हिपेटोरिनल टायरोसिनेमिया, ठीक है। तो ये अपन ने देखा था। इस इसमें जो टायरोसिनेमिया टाइप वन है उसमें फ्यूमेराइल एसिटो एसिटेट हाइड्रोक्सिलेज और मेलेलो एसिटाइल आइसोमरेज इन दोनों की डेफिशिएंसी हो जाती है, ठीक है। तो इससे ये दोनों नहीं बन रहे तो कीटोजेनिक पाथवे कीटोन बॉडीज़ नहीं बन रही है और ग्लूकोज भी नहीं बन रहा है, इसलिए अपन ने देखा था कि इसमें एक फीचर्स आ रहा था हाइपोग्लाइसीमिया का। तो ये फाइनल चार्ट है, इसका आप ऐसे स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। इसमें जो MCQ बनेंगे कि ये जो क्या क्या डिसऑर्डर किस एंजाइम की डेफिशिएंसी से हो रहा है वो, और बाकी अपन ने इस वीडियो में देखा कि इन सब के जो क्लिनिकल फीचर्स क्या क्या होंगे। phenylketonuria इंपॉर्टेंट है, इसकी डायग्नोसिस कैसे करेंगे, ट्रीटमेंट कैसे करेंगे, एल्केप्टोन्यूरिया, ठीक है, बाकी सब ये MCQ पर्पज से रिलेटेड है, ठीक है। तो अपन देखते हैं कि अपन ने क्या क्या देख लिया इस वीडियो में। तो अपन ने phenylketonuria देख लिया, एल्केप्टोन्यूरिया देख लिया, एल्बिनिज्म देख लिया, टायरोसिनेमिया देख लिया, ठीक है। लगभग समझ में आ गया होगा, और नहीं आया होगा तो अपना जो मेन फीचर है कि लास्ट में Protein Metabolism पूरा होने के बाद अपन हर मेटाबॉलिज्म के बाद एक लास्ट वीडियो अपनी होती है क्लिनिकल केस डिस्कशन, उसमें अपन प्रॉपर पेशेंट की हिस्ट्री विस्ट्री प्रॉपर क्वेश्चन से अपन सॉल्व करते हैं उसको, तो उसमें ये वीडियो ज़्यादा समझ आएगी, ठीक है। तो वो देखना ना भूलें। और गाइज नोट्स आपको नहीं बनाने, मैंने पहले ही कह दिया है। और अगर फर्दर अपडेट्स के लिए आप टेलीग्राम के लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखी है, वो ज्वाइन कर सकते हैं। तो मिलते हैं अपन अगली वीडियो में अगले अमीनो एसिड के साथ, ठीक है। जब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।